आज हम आपको layout tab के hyphenation option के अंतरगत सभी option की जानकारी दे रहे हैं किसी document के किनारे तक पहुचने पर किसी शब्द को विभाजित करने के लिए hyphenation एक hyphen का प्रियोग करता है hyphenation को हिंदी में योगिक शब्द भी का जाता है इसका प्रियोग शब्दों के बीच में किया जाता है यदि text line में पूरी तरह से नहीं आपाता तो या अपने आप ही text को deduct कर लेता है और deduct किये गए text को या hyphenation की साहिता से hyphen का चिन लगाकर इसे निचली line में adjust कर देता है तो चलिए अब हम इसे practical तरह से समझते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like करें, comment करें, share करें, subscribe करें और bell icon को ज़रूर दबाए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं hyphenation का use करने के लिए आपके पास एक document होना चाहिए जैसे हमने आपर एक document insert कर रखा है इसके बाद आपको जाना है layout पर, और layout पर आप देखेंगे आपके सामने आप एक option दिखाए देगा आपको hyphenation का, इस पर आपको click करना है इस पर जैसे आप click करेंगे, तो आप देखेंगे, आपके सामने आपके सबसे पहला option आपको none दिखाई देगा इसका मतलब यह है कि अभी फिलाल हमने hyphenation को यहाँ पर turn off किया हुआ है इसको on करने के लिए या तो आप automatic पर click कर सकते है या तो फिर आप यहाँ पर manual को select कर सकते है सबसे पहले मैं आपको automatic को use करके बताता हूँ जैसे मैं यहाँ पर automatic पर click करेंगे, आप यहाँ पर देखेंगे, windows बे आपका hyphenation यहाँ पर use हो चुका है तो यहाँ पर आप देखेंगे, encrypted पर भी आपका यहाँ पर hyphenation का use हो चुका है यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर भी hyphenation यूज हो गया है तो इस तरीके से आप hyphenation का यहाँ पर automatically use कर सकते हैं इसके बाद वापस से हम layout type पर जाएंगे और hyphenation को हटाने के लिए आपको वापस से hyphenation पर click करना है और यहाँ पर आपको none का जो option दिखाई दे रहा है इस तरी आपको click कर दे रहा है जैसे हम none वाले option पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारा पूरा पूरा paragraph यहाँ पर एक साथ हमें दिखाई दे रहा है इसी तरीके से आप देखेंगे हमने encrypted को भी आपको दिखाया था कि इस पर भी hyphenation यूज हुआ है तो वो भी आप देखेंगे यहाँ से add करके नीचे की तरफ वो represent हो रहा है तो इस तरीके से आप hyphenation का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद अगर हम बात करते हैं manual की तो इस option पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक dialogue box उपन हो जाएगा और इसमें आपको दिखाई देगा manual hyphenation English India और यहाँ पर आपको दिखाई देगा hyphenate at यहाँ पर आपको word दिखाई देगा की किस जगा पर आपका hyphenation यहाँ पर use हुआ है जैसे मानेज़े यहाँ पर disable में आपको hyphenation दिखा रहा है तो अगर आप disable में hyphenation का use करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इसे yes करना होगा जैसे मैं इसको आपको दिखा देता हूँ यहाँ देखेंगे आपको option दिखाई देगा disable का तो disable वाले option को अगर आप hyphenate करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे yes कर दीजे आप देखेंगे यहाँ पर वो hyphenate हो गया इसी तरीके से windows को भी अगर आप hyphenate करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आप इसे yes कर दीजे यह भी आपका hyphenate हो गया उसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि आपका application में भी hyphenate यूज़ हो जाए तो उसे भी आप यहाँ पर yes कर सकते हैं अगर आप इसे no कर देंगे तो आप देखेंगे application में आपका hyphenation यहाँ पर use नहीं होगा यह उसको छोड़ करके यहाँ पर आगे बन जाएगा और इसके बाद अगर हम बात करें आपर encrypted की अगर आप यहाँ पर नहीं चाहते हैं कि इस पर hyphen का use हो तो इसके लिए आप यहाँ पर no पर क्लिक कर दीजिए no पर क्लिक करते ही आप देखेंगे वो भी हमारा यहाँ से हट जाएगा इसके बाद यहाँ से आप इसे cancel करके देख सकते हैं उपर की तरफ जैसे हम जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर encrypted जो था इस पर हमारे hyphenation का यहाँ पर use नहीं हुआ है तो इस तरीके से आप manual hyphenate का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं इसकी settings की सबसे नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक option दिखाए देगा hyphenate option का इस पर आपको click करना है इसकी मादा देखेंगे आपके सामने यहाँ पर option दिखाए देगा automatically hyphenate document का इस पर अगर आप click कर देंगे तो आपको hyphenate option बार-बार use करने की ज़रक नहीं पड़ेगी जब भी आपको document यहाँ पर create करेंगे तो by default यहाँ पर hyphenate का use हो जाएगा इसके नीचे की तरफ अगर आप option देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है hyphenate word in caps अगर आप यहाँ पर click रखेंगे तो आपका अगर capital word यहाँ पर right side में hyphenate के लिए represent होगा तो वो word automatically hyphenate हो जाएगा और अगर हम इस पर से टीखाटा देते हैं और यहाँ पर ok बटन पर click करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर जो कि आप देखेंगे हमारा जो keyword यहाँ पर हमने highlight किया हुआ है इस पर hyphenate का use होना चाहिए था तो इस पर hyphenate का use यहाँ नहीं हुआ है नीचे की तरफ अगर मैं आपको देखाऊ हूँ तो यहाँ पर किसी भी word में hyphenate का यहाँ पर use नहीं हुआ है अगर हम text को select करके इसके size को यहाँ से increase ये decrease करते हैं mileage हम से size को यहाँ से increase करते हैं तो आप इस वाले word के अंदर यहाँ पर देखेंगे मैं यहाँ पर hyphenate capital word को select कर लेता हूँ इसको select करने के बाद अब मैं जैसी OK button पर click करूँआ तो आप देखेंगे तो यहाँ पर capital word यहाँ पर highlight है वो यहाँ पर hyphenate हो चुका है तो अगर आपके पास कोई capital text है जो कि यहाँ पर hyphenate हो सकता है वो यहाँ पर hyphenate नहीं होगा अगर आप इस पर tick हटा देगे और अगर आप इस पर tick रखेंगे तो यहाँ पर अगर कोई capital word होगा जिसमें hyphenate होना चाहिए तो यहाँ पर automatically वो hyphenate हो जाएगा तो इस तरीके से आप इन दोनों option का use कर सकते हैं इसके नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा hyphenation zone और यहाँ पर 0.63 cm का आपके सामने यहाँ पर value represent कर रहा है तो अगर आप इसे decrease करेंगे तो यहाँ पर आप last 0.25 cm तक इसे decrease कर सकते हैं यह hyphenation zone जितना कम रहेगा उतना ही better है यानि उतना ही जादा आपका यहाँ पर hyphenate का यहाँ पर use होने के chances रहते हैं इसके बाद next option के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे limit का एक option आपको दिखाई देगा इसमर आप limit set कर सकते हैं कि आप कितना hyphenate करना चाहते हैं एक word को करना चाते हैं दो word को करना चाते हैं चार word को करना चाते हैं इतने word के बाद hyphenate का यहाँ पर use नहीं होगा तो basically हम इसको जो रखते हैं no limit ही रखते हैं क्योंकि पूरे document में जहाँ पर भी hyphenate का use होना चाहिए by default यहाँ पर वो automatically hyphenate हो जाए तो इसकी limit हम यहाँ पर किसलिए no रखते हैं अगर आप चाहते हैं कि हम सिर्फ 4 से 5 word को ही hyphenate करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो भी value डालेंगे उतने ही word यहाँ पर hyphenate होंगे उससे जादा word hyphenate यहाँ पर नहीं होंगे तो इस तरीके से आप यहाँ पर hyphenation option का यूज़ कर सकते हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरूर कीज़ेगा धन्यवाद